हेलो एवरीवन, आप लोग का स्वागत है MOS के ऑनलाइन क्लास में। हम लोग SFD BMD टॉपिक पढ़ रहे थे, जिसमें मैंने आपको कुछ थ्योरेटिकल पार्ट्स बताया था प्रीवियस लेक्चर में, और आज हम लोग न्यूमेरिकल्स पार्ट में आ जाते हैं, जहां पर आज हम आपको सिखाएंगे कि अगर कोई cantilever बीम है और उसमें कोई point load लग रहा है, वो भी कहां पर, फ्री एंड पर, तो उसका SFD BMD कैसे ड्रॉ किया जाता है। ठीक है, देखिए SFD BMD ड्रॉ करने का दो मेथड है। एक तो आप डायरेक्ट मेथड के मदद से कर सकते हो, दूसरा सेक्शन मेथड के मदद से आप SFD BMD ड्रॉ कर सकते हैं। तो हम लोग पहले सेक्शन मेथड को ही सीखेंगे, क्योंकि सेक्शन मेथड थोड़ा टफ मेथड है। आप अगर टफ सीख जाएंगे तो आपको इजी जो डायरेक्ट मेथड है वो आसानी से आ जाएगा। ओके, तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं कि draw the SFD and BMD of a cantilever beam subjected to point load at the free end. तो फ्री एंड पर हमको क्या लग रहा है, एक point load लग रहा है। इसमें याद रखना है कि हम मैग्नीट्यूड नहीं लिए हैं, अभी एक नॉर्मल डेटा के साथ इसको बनाना चाह रहे हैं। तो याद रखना है जब भी कैंटिलीवर का क्वेश्चन होगा तो हम जितना भी पढ़ाई करेंगे वो हमेशा फ्री एंड से करेंगे। फ्री एंड कहने का मतलब है कि ये वाला पार्ट आपका फ्री एंड है और ये आपका फिक्स एंड है, तो जब भी पढ़ाई करेंगे तो फ्री एंड से करेंगे। मान लीजिए कि आपका cantilever बीम इस तरह से होता, तब पढ़ाई इधर से करते, और अगर ऐसा है तो पढ़ाई हम इधर से कर रहे हैं। बात समझ में आ रहा है? और हम सबसे पहला काम क्या करेंगे, तो सबसे पहला हम काम करेंगे साइन कन्वेंशन लिख देना है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहला यहां पर या तो आप ये पूरा रीजन आप छोड़ दीजिए, ठीक है, तो हम लोग यहां पर क्या करते हैं, साइन कन्वेंशन लिख देते हैं, साइन कन्वेंशन, ठीक है, साइन कन्वेंशन। तो साइन कन्वेंशन में क्या बताया है कि फॉर शियर फोर्स, इसको आपको एकदम रट जाना है। फॉर शियर फोर्स, अगर हमको शियर फोर्स करना है तो लेफ्ट से राइट अगर चलेंगे, लेफ्ट से राइट चलेंगे तो ऊपर वाला फोर्स प्लस मानते हैं और नीचे वाले फोर्स को माइनस मानते हैं। अगर हम राइट से लेफ्ट चलेंगे तो बस जस्ट उल्टा हो जाएगा, ऊपर वाले फोर्स को हम लोग नेगेटिव मानेंगे और नीचे वाले फोर्स को हम लोग पॉजिटिव मानेंगे, ठीक है। और मूवमेंट के लिए for bending moment, for bending moment, अगर हमको बेंडिंग मोमेंट पता करना है तो याद रखना है कि अगर हंसाएगा तो प्लस लेंगे और रुलाएगा तो माइनस लेंगे, ठीक है। जिसमें आप इसको लिख देंगे सैगिंग पॉजिटिव होगा और हॉगिंग नेगेटिव होगा। बस इसके सिवा और कोई साइन कन्वेंशन यूज नहीं करना है। आप किसी भी बुक का क्वेश्चन ले लेंगे, बस जो मेथड आपको बता रहा हूं उस मेथड से आप बनाइए, आपका सारा का सारा डेटा और फिगर मैच करेगा। ठीक है, चलिए तो अब हम लोग क्या करेंगे, पहला अगर, अ, फिगर में नेमिंग नहीं दिया हुआ तो नेमिंग कर देंगे। तो ऑलरेडी फिगर में नेमिंग दिया हुआ ए और बी, तो हम लोग नेमिंग नहीं करते। अब हम लोग क्या करेंगे, अपने मन से एक सेक्शन काट लेंगे। तो सेक्शन आप कहीं भी काट सकते हो, तो हम यहाँ पर एक सेक्शन काट लिए, ठीक है, अपने मन से यहाँ पर एक सेक्शन काट लिए। और क्या बोले हैं कि जब भी मेजरमेंट करना होगा, पढ़ाई करना होगा तो फ्री एंड से, तो हम एक्स से मेजर कर लिए, ठीक है, यहाँ से एक्स से मतलब फ्री एंड से मेजर कर लिए। तो हम लोग क्या करेंगे, लिख देंगे फोर पोर्शन, किस पोर्शन में पढ़ाई कर रहे हैं, ए बी में कर रहे हैं। क्या पढ़ाई कर रहे हैं, तो X measuring from free end, free end A, A हम लोग एक्स को कहां से मेजर कर रहे हैं, ए से मेजर कर रहे हैं। यहां तक में कोई कंफ्यूजन नहीं हो रहा है। बस याद रखना है कि आपको एक बार अच्छे से तरीका सीख जाना है। अगर आप तरीका सीख गए तो यकीन मानिए आप कभी भी इसको नहीं भूलेंगे। और एक चीज आपको अभी बता देता हूं, अगर आप इसरो का कभी एग्जाम देंगे तो इसरो के जो स्किल टेस्ट होते हैं उसमें डायरेक्ट आपसे SFD BMD बनाने के लिए दे दिया जाता है। तो काफी इंपॉर्टेंट है इसको अभी समझना। फिर अगर आप बीटेक करने चाहते हैं तो वहां भी आपको MOS के सब्जेक्ट में फिर से वापस SFD BMD पढ़ना होगा। इवन हर एक एंट्रेंस एग्जाम में SFD BMD से क्वेश्चन काफी आते हैं। तो अगर आपको उसका कॉन्सेप्ट अच्छा बन जाएगा तो आप देखते संग ही उसका ऑब्जेक्टिव टिक मार सकते हैं, ठीक है। तो for portion A B X measuring from free end, तो हम लोग सबसे पहला पता करेंगे shear force F X equal to, क्या बोले, जहां सेक्शन काटे हैं और जिधर से आप मेजरमेंट कर रहे हैं बस उतना ही पोर्शन देखना है, बाकी बात नहीं देखना है। इसका मतलब हम मेजरमेंट ए से कर रहे हैं तो ये वाले पोर्शन को नहीं देखेंगे। तो यहां से यहां तक में हमको एक ही फोर्स दिख रहा है डब्ल्यू, और किधर दिख रहा है, तो देखिए पढ़ाई इस बार किधर से कर रहे हैं, राइट से लेफ्ट। कैसे पता चला कि राइट से लेफ्ट कर रहे हैं, तो ये राइट है और इधर जा रहा है ये लेफ्ट है, ठीक है। तो जो सेक्शन हम लोग काटे हैं बस उतने दूर देखना है कि कौन कौन सा फोर्सेस लग रहा है। तो एक ही फोर्स लग रहा है डब्ल्यू, वो भी कैसा लग रहा है, डाउनवर्ड लग रहा है। तो क्या बोला, डाउनवर्ड रहेगा, राइट से लेफ्ट का पढ़ाई करेंगे डाउनवर्ड रहेगा तो पॉजिटिव, तो पॉजिटिव कितना लेंगे, डब्ल्यू, करेक्ट है। इस डब्ल्यू के साथ कोई वेरिएबल मल्टीप्लाई नहीं है, इसलिए इसको हम क्या कहेंगे, कांस्टेंट कहेंगे। ये सब आपको लिखना पड़ेगा।
क्लियर है? मतलब ए से लेके जहाँ सेक्शन काटे वहाँ तक W लोड ही लग रहा है। इसका मतलब आगे भी अगर हम यहाँ भी काटते तब भी कितना लगता है? W, इसलिए ये कांस्टेंट हो गया। अब हम लोग चलेंगे, ठीक है, ये आपका शेयर फोर्स हो गया। अब मूवमेंट के लिए M X is equal to, अब x इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हम लोग x डिस्टेंस पर इसको मेजर कर रहे हैं, करेक्ट है। अब देखिए इसको फिक्स कर लीजिए मन में, जहाँ काटे तो फोर्स ये और डिस्टेंस कितना है x, ये इसको क्या करेगा, इस तरह से झुकाएगा, तो रुला रहा है, ये देखिए, तो कितना हो जाएगा minus force W into X. चूँकि x आ गया, ये याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, x आ गया और उसका पावर कितना है वन है, तो इस तरह के रिलेशन को हम लोग लीनियर कहेंगे, ये याद रखना है। मतलब आपको यहाँ रफ में हम बता देते हैं, जैसे फाइव लिखा है तो इसको हम लोग कांस्टेंट कहेंगे, करेक्ट है। और अगर फाइव एक्स लिखा है तो इसको हम लोग लीनियर कहेंगे, और अगर फाइव एक्स स्क्वायर लिखा है तो इसको हम लोग पैराबोलिक कहेंगे। और अगर फाइव एक्स क्यूब लिखा है, देखिए फाइव कोई स्पेशल डेटा नहीं है, आप कुछ भी मान सकते हैं। जैसे यहाँ W क्या है, कांस्टेंट टर्म है, उसी तरह ये कांस्टेंट है। आप फाइव के जगह कुछ भी ले सकते हैं, सेवन एट नाइन टेन कुछ भी। बस ये रिलेशन अगर ऐसा रहेगा तो इसको इस नाम से जानेंगे, इसको हम लोग क्यूबिक कहेंगे। तो यहाँ पर हमको ये रिलेशन दिखा, इसलिए हम इसको क्या कह दिए, लीनियर कह दिए। यहाँ तक में कोई कंफ्यूजन नहीं, चलिए वेरी गुड। अब अगर x आ रहा है तो इसका मतलब है कि x का मान तो चेंज कर रहा है, वेरी कर रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे एट पॉइंट कहाँ पर, A पर, x का वैल्यू कितना होगा, जीरो। क्यों? क्योंकि हम यहीं से मेजरमेंट कर रहे हैं, तो जहाँ से मेजरमेंट करेंगे तो x का मान क्या होगा, जीरो। क्लियर है? तो x का मान जीरो है तो हम लोग क्या करेंगे, मूवमेंट कहाँ पर पता करेंगे, A पर। जब भी x आएगा तो हमेशा याद रखना इस तरह से बाउंड्री कंडीशन लगा के मैग्नीट्यूड को निकालना है। तो मूवमेंट अबाउट A कितना हो जाएगा, W इंटू जीरो, तो जीरो। तो हमको पता चल गया मूवमेंट A पर कितना हो रहा है, जीरो। यहाँ तक में कोई कंफ्यूजन नहीं। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, ये पोर्शन को हटाते हैं, ठीक है। चलिए at point, at point B पर, अब हम लोग डायरेक्ट कहाँ गए, बी पर, फिक्स एंड पर। एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, एल, ठीक है। तो मोमेंट का इक्वेशन क्या था, ये वाला जनरल इक्वेशन है ये वाला। तो अब हम लोग मोमेंट अबाउट बी उसी में पुट करेंगे क्योंकि ये जनरल इक्वेशन है, ए और बी के बीच में मिला। तो ये कितना हो जाएगा, minus W into L. Clear है? तो ये हमको निकल गया।
अब मेरे पास सारा डेटा अवेलेबल है, अब हम लोग इसका S F D B M D draw करेंगे। तो हम लोग कैसे S F D B M D draw करेंगे, तो या तो आप फ्रेश फिगर एक बना लो, और नहीं तो जैसे मेरे पास ये ऑलरेडी बना हुआ है तो हम क्या किए, इसके नीचे इस तरह से लाइन खींच दिए, ठीक है, और फिर यहाँ से भी एक लाइन खींच दिए, करेक्ट है, और यहाँ से एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींच देना है, इसका नाम दे देना है ए और बी। अब सबसे पहला हम लोग फोर्स पर चलेंगे। तो देखिए फोर्स के लिए, शेयर फोर्स के लिए कितना है, एफ एक्स बराबर डब्ल्यू, और वो भी कैसा है, कांस्टेंट है, प्लस में है। तो अगर प्लस में होगा तो लाइन के ऊपर चलेंगे, तो हम लोग अपने मन से इसको डब्ल्यू मान लेंगे। यहाँ पर कोई मेजरमेंट नहीं, बस फ्री हैंड स्केच आपको ड्रॉ करना है। ये भी डब्ल्यू मान लिए कांस्टेंट, और यहाँ से हम लोग एक सीधा लाइन खींच दिए। जब कांस्टेंट होगा तो हमेशा याद रखना है एक स्ट्रेट लाइन खींच देना है। और इसको क्या करना है, 45 डिग्री पर रख के अप्रॉक्सीमेटली हैचिंग कर देना है इस तरह से, जैसे आपको बता रहा हूँ, ठीक है। कोई नया स्टाइल डिजाइन मत बनाइएगा। और इस लाइन के ऊपर है इसलिए इसको हम लोग पॉजिटिव प्लस लिख दिए, और ये कितना है, डब्लू है, डब्लू है। और यही जो ड्राइंग बना है इसी को हम लोग SFD कह रहे हैं। इसका मतलब है कि इस स्ट्रक्चर पर W न्यूटन का लोड लग रहा है, तो ये स्ट्रक्चर भी W न्यूटन से ही अपने आप को रेसिस्ट कर रहा है और थ्रू आउट सेम मैग्नीट्यूड के साथ रेसिस्ट कर रहा है। क्लियर एकदम है। अब नेक्स्ट क्या करेंगे, यहां से एक लाइन खींचेंगे, फिर ए और बी। अब देखिए मोमेंट के इक्वेशन में क्या आ गया, नेगेटिव आ गया। ए पर कितना है, जीरो है, तो जीरो, और बी पॉइंट पर कितना है, माइनस डब्ल्यू एल है, डाउनवर्ड है, नेगेटिव है, तो नेगेटिव रहेगा तो नीचे, इसका मतलब अपने मन से यहां मान लिए डब्ल्यू एल। और लीनियर है तो इस पॉइंट से इस पॉइंट को हम लोग मिला देंगे, ठीक है, एकदम सीधा स्केल रख के मिला देना है। क्लियर है। थोड़ा फिगर आप खुद से देख लेंगे कि नीट एंड क्लीन बनना चाहिए। ओके, तो वहां पर आप स्केल का यूज करेंगे। तो ये मेरे पास लीनियर इक्वेशन हो गया, और इसको भी क्या करना है, हैचिंग कर देना है। क्लियर है। जैसा SFD का हैचिंग रहेगा उसी तरह आपको BMD का भी करना है। तो ये आपका हो गया bending, bending moment diagram, bending moment diagram, और ये नेगेटिव डाल देना है, और ये वैल्यू आपको यहाँ पर साइड में लिख देना है। तो ये SFD BMD हो गया ड्रॉ। इसका मतलब है कि ये अगर मेरा cantilever है और यहाँ पर हम लोड लगा रहे हैं, तो कौन सा पोर्शन सबसे ज्यादा रेसिस्ट कर रहा है, तो ये वाला पोर्शन। कितने से कर रहा है, तो डब्ल्यू एल न्यूटन मीटर के मूवमेंट से इसको रेजिस्ट कर रहा है। तो I hope आपको ये न्यूमेरिकल अच्छे से समझ में आ चुका होगा। इसको फटाफट कॉपी में नोट करेंगे और दूसरे न्यूमेरिकल्स को देखते हैं, ठीक है। चलिए चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। क्या कह रहा है, draw the SFD and BMD for a cantilever beam subjected to a point load as shown in figure. कह रहा है कि एक cantilever बीम है और उस पर दो पॉइंट लग रहा है, एक फ्री एंड पर और एक चार मीटर के डिस्टेंस पर फ्री एंड से ट्वेंटी किलो न्यूटन का, और पूछ रहा है कि इसका SFD BMD क्या होगा। तो यहाँ पर चार लोड भी हो सकता है, तीन लोड भी हो सकता है, दो लोड भी हो सकता है, बस ये याद रखना है आपको बनाने का तरीका क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहला क्या करेंगे, आप अपने कॉपी में राइट साइड में ये फिगर बना लीजिए कॉपी के, और पूरा राइट साइड का पोर्शन आप ऐसे छोड़ सकते हैं, क्लियर है। और लेफ्ट साइड का जो पार्ट्स होगा वहां से आप वहां पर सबसे पहला काम करेंगे साइन कन्वेंशन लिख देंगे, ठीक है। सबसे पहला काम साइन कन्वेंशन, मतलब जो भी क्वेश्चन बनाएंगे उसमें हम कौन-कौन सा साइन को एज्यूम कर रहे हैं वो दिखाना काफी जरूरी है, ठीक है। तो सबसे पहला for shear force, shear force आप पढ़े हो कि लेफ्ट से राइट अगर पढ़ेंगे तो ऊपर का फोर्स दिखेगा उसको प्लस लेंगे, और जो फोर्स नीचे दिखेगा उसको माइनस लेंगे। और अगर हम राइट से लेफ्ट का बात करें तो ऊपर का जो फोर्स होगा वो माइनस होगा और नीचे का जो फोर्स होगा वो प्लस होगा, करेक्ट है। अगर हम मूवमेंट का बात करें, ठीक है, बेंडिंग मोमेंट का बात करेंगे तो बेंडिंग मोमेंट में याद रखना है कि हंसाएगा तो प्लस लेंगे और रुलाएगा तो माइनस लेंगे। ये आपको चाहे लेफ्ट से राइट चलिए या राइट से लेफ्ट चलिए, यही साइन कन्वेंशन यूज करना है। अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहला काम फोर पोर्शन, चूंकि हम लोग सेक्शन मेथड से बना रहे हैं इसलिए हम लोग पोर्शन पोर्शन पढ़ाई करेंगे। फॉर पोर्शन ए बी में चलेंगे, ठीक है। अब ए बी में क्या करेंगे, अपने मन से एक सेक्शन कहीं भी काट लीजिए जहां मन करता है आपको। तो हम कुछ यहां पर सेक्शन काट लिए और यहां से यहां तक के डिस्टेंस को हम एक्स बोल दिए, करेक्ट है। मतलब हम लोग कर क्या रहे हैं, तो जो काम कर रहे हैं वो लिख देंगे, X measuring from, from free end A, free end A. हम लोग क्या कर रहे हैं, एक सेक्शन काटे हैं एक्स एक्स, जो एक्स डिस्टेंस पर है ए से। अब हम लोग क्या करेंगे, जहाँ सेक्शन काटे बस उतने ही दूर देखना है। तो बस आप ये यहाँ से लेके यहाँ तक ही देखना है, इधर पढ़ाई नहीं करना है, यही रूल आपको याद रखना है। तो शेयर फोर्स को हम लिख देते हैं एफ एक्स। तो जहाँ तक पोर्शन काटे वहाँ तक में एक ही फोर्स दिख रहा है। ये देखिए, इसको पूरा ढक दीजिए तो आपको दिखेगा बस इतने दूर में एक ही फोर्स है टेन किलो न्यूटन का। वो भी कैसा है, राइट से लेफ्ट पड़ रहा है। राइट का मतलब ये पार्ट हो गया और लेफ्ट ये हो गया, तो राइट से लेफ्ट में पढ़ाई कर रहे हैं, करेक्ट है। तो राइट से लेफ्ट में क्या बोला, ऊपर से नीचे जो दिखेगा वो प्लस, तो प्लस कितना, टेन किलो न्यूटन। और क्या बताया कि अगर कोई वेरिएबल गुना नहीं होगा तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, कांस्टेंट कहेंगे। तो ये एग्जाम में लिखना काफी जरूरी है, कांस्टेंट। क्लियर है। अब चलेंगे मूवमेंट के लिए एम एक्स। तो जहाँ भी हम लोग सेक्शन काटते हैं उसको मन में सोचिए कि फिक्स कर दिए, तो ये फोर्स इसको क्या कर रहा है, इस तरह से झुकाना चाहेगा। ये देखिए ये फोर्स है और अगर हम इस पर वेट लगाएँगे तो ये नीचे की ओर झुकेगा और जब झुकेगा तो ये रोने वाला फिगर बनाएगा। तो कितना हो जाएगा, माइनस टेन इंटू एक्स। अब देखिए एक वेरिएबल आ गया, इसका पावर कितना, वन, तो इसलिए इस इक्वेशन को क्या कहेंगे, लीनियर। और ये जो है ये जनरल इक्वेशन एक बन गया आपका, ठीक है, मतलब ए और बी के बीच में एक जनरल इक्वेशन हो गया। अब देखो x का मान चेंज कर रहा है ए से बी के बीच में, ए पर x का मान जीरो है, फिर x का मान वन होगा, टू होगा, थ्री होगा और x का मान फोर होगा बी तक। तो हम लोग वन टू थ्री फोर करके नहीं निकालते, एक ए पॉइंट पर निकालते, इनिशियल पर और एक फाइनल पर। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे एट पॉइंट ए पर x का वैल्यू कितना, जीरो, तो इसी में पुट करेंगे। ये देखिए मोमेंट ए पर, अब x की जगह क्या पुट कर रहे हैं, ए पर। क्यों? क्योंकि हम लोग x ए पर पढ़ाई कर रहे हैं। तो ये कितना हो जाएगा, ten into zero that is equal to zero. तो हमको मोमेंट ए पर पता चल गया कितना आ गया, जीरो। इसको आप एग्जाम में भी घेर देंगे जिससे कि आपको आसानी से पता चलते जाएगा कि कौन-कौन से पॉइंट पर कितना मोमेंट आ रहा है। अब चलिए नेक्स्ट आ जाएँगे एट पॉइंट बी। अब हम लोग डायरेक्ट कहाँ चले जाएँगे, बी पर, क्योंकि बीच में आप चाहेंगे तो यहाँ देखिए वन पर भी निकाल सकते हैं, टू पर भी निकाल सकते हैं, थ्री पर भी निकाल सकते हैं, पर बहुत लंबा समय लग जाएगा। इसलिए आप डायरेक्ट एक बार इनिशियल पॉइंट पर देखिए, एक बार इनिशियल पॉइंट पर और एक बार फाइनल पॉइंट पर निकाल लीजिए। तो एट पॉइंट बी एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, फोर मीटर। तो इसी इक्वेशन में पुट कीजिए क्योंकि ये जनरल इक्वेशन है, तो क्या हो जाएगा, एम बी बराबर minus ten into four that is equal to forty minus forty, क्या चीज में है यूनिट, किलो न्यूटन मीटर। तो यहाँ से आपको क्या हो गया, मोमेंट निकल गया कहाँ पर, एम बी। तो मोमेंट बी पर कितना हो गया, minus forty kilo newton metre. इसको भी आप घेर दीजिए, काम का चीज।
चलिए यहाँ तक में कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब हम लोग चलते हैं फोर पोर्शन, फोर पोर्शन अब बीसी में चलेंगे, बीसी में, ठीक है, फोर पोर्शन बीसी। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको फिर से काट देंगे। इस बार हम लोग यहाँ पर काट दिए और यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस को हम लोग x1 बोल दिए, और नापना है हमेशा कहाँ से, फ्री एंड से। कोई कंफ्यूजन नहीं, तो लिख देंगे x1 measuring from point, कहाँ से मेजर कर रहे हैं, ए से मेजर कर रहे हैं, फ्री एंड से कर रहे हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, फोर्स पता करेंगे, F X one equal to, अब देखिए जो पहले वाला पोर्शन काटे थे, सेक्शन काटे थे, उसको आप भूल जाइए। अब न्यू आपका जो पोर्शन है वो क्या हो गया, बीसी के बीच में है, तो अब, अब आपको इधर, इधर वाला पोर्शन को नहीं देखना है। अब इतने दूर में देखिए कितना फोर्स लग रहा है, तो आप ध्यान से अगर देखेंगे तो इतने दूर में आपको दो फोर्स, अगर इसको हम हटा दें तो आपको दिखेगा कि एक फोर्स 10 है, एक फोर्स 20 है, ठीक है। किधर लग रहा है, नीचे की ओर। किधर से पढ़ाई कर रहे हैं, राइट से लेफ्ट पढ़ाई कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको दिख रहा है, तो आपको दिख रहा है प्लस टेन और प्लस ट्वेंटी इक्वल टू कितना, थर्टी किलो न्यूटन। कैसा होगा, कांस्टेंट होगा, करेक्ट है। अब हम लोग क्या करेंगे, मोमेंट निकाल लेंगे, M X one is equal to, अब देखिए इसको फिक्स समझ लीजिए, तो इतने दूर में दो फोर्स है तो दोनों फोर्स मूवमेंट बनाएगा, क्योंकि ये फोर्स इस डिस्टेंस पर परपेंडिकुलर है। अब 10 न्यूटन क्या करेगा, इसको इस तरह से रुलाएगा, और 20 न्यूटन भी क्या करेगा, रुलाएगा। तो हम लिख सकते हैं माइनस टेन फोर्स गुना डिस्टेंस, तो डिस्टेंस कितना है, एक्स वन। फोर्स, फोर्स कहाँ लग रहा है, तो यहाँ पर, करेक्ट है, ये देखिए यहाँ पर, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, एक्स वन। बस ये याद रखना, फोर्स कहाँ लग रहा है और मूवमेंट हमको कहाँ निकालना है। तो फोर्स यहाँ लग रहा है और मूवमेंट यहाँ निकालना है, तो फोर्स गुना यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, क्लियर है। माइनस ट्वेंटी, फोर्स यहाँ लग रहा है और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस आपको निकालना है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा कि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस एक्स वन है और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस आपको 4 है, देख लीजिए फिगर में। तो हम कहेंगे एक्स वन में से 4 घटा देंगे तो 20 और जो सेक्शन काटे उसका डिस्टेंस निकल जाएगा। अब चूँकि x आ गया और इसका पावर कितना है, 1 है, तो इसी को हम लोग क्या कहेंगे, लीनियर कहेंगे। और जहाँ भी x आएगा वहाँ याद रखना है बाउंड्री कंडीशन लगाना है। तो हम लोग क्या करेंगे, एट पॉइंट बी पर। क्यों बी पर? देखो एक बार इनिशियल पॉइंट, एक बार फाइनल पॉइंट। तो एट पॉइंट बी, तो नाप किधर से रहे? ए से। तो at point B X one का वैल्यू कितना हो जाएगा? 4 मीटर। तो बैठा दीजिए मोमेंट बी पर, तो minus ten, four, twenty, four minus four equal to minus forty kilo newton metre. ये मोमेंट कहां पर निकल गया? बी पर। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन में हमेशा याद रखेंगे मैच करेगा तो समझ जाना है कि सही बन रहा है। क्लियर है? मतलब सिंपली अगर point load लगा हुआ है तो मैच करते जाएगा। अब हम लोग कहां चलेंगे? एट पॉइंट सी पर। एक्स वन का वैल्यू कितना हो जाएगा? 5 मीटर। नाप कहां से रहे? ए से नाप रहे हैं, देखो लिखे हुए ए से, तो ए से ही पता करना है कि सी का डिस्टेंस कितना है। एक बार बी पर पता किए और एक बार सी पर पता करना है। जिस पोर्शन में पढ़ाई कर रहे हैं उसी का डिस्टेंस देखना, और देखना कहां से? जहां से हम मेजर कर रहे हैं, तो ए से मेजर कर रहे हैं। तो इसको भी वैल्यू पुट करते हैं, तो M C is equal to minus ten Guna five minus twenty, five minus four, तो ये हो गया माइनस फिफ्टी और minus twenty is equal to minus seventy kilo newton metre. Check कर लेंगे एक बार आप खुद से भी, करेक्ट है। चलिए तो यहां से मेरा मोमेंट भी निकल गया एम सी बराबर minus seventy kilo newton metre. ये भी डेटा को आप घेर दीजिए। अब हम इसका फाइनली क्या करेंगे, S F D B M D draw करेंगे। तो क्या करना है, ये जो फिगर आपका बना हुआ था, या तो आप फ्रेश फिगर नया बना लो और नहीं तो इस फिगर को आप नीचे इस तरह से एक्सटेंड कर दीजिए। ठीक है, हम इसी को आगे बढ़ा देते हैं। जहां जहां पोर्शन है वो आप दिखा दीजिए। ठीक है, यहां से आप स्केल रख के इसको सीधा ड्रॉ कर लेंगे और फिर ये पॉइंट है और यहां से एक लाइन ड्रॉ कर देना है। ठीक है, इसका नाम दे दीजिए ए बी और ये सी। अब चलिए सबसे पहला शेयर फोर्स ड्रॉ करना है, तो पोर्शन ए बी में चलिए। शेयर फोर्स कितना आया है? 10 किलो न्यूटन। कैसा आया है? ये देखिए 10 किलो न्यूटन। कैसा आया? कांस्टेंट आया, प्लस में आया है, इसलिए लाइन के ऊपर चलेंगे तो 10 किलो न्यूटन, मतलब ए पर भी 10 होगा और बी पर भी 10 होगा, कांस्टेंट है और सीधा लाइन खींच दिए, करेक्ट है। और इसको हम लोग 45 डिग्री पर एक हैचिंग कर देंगे, तो ये आपको निकल गया इस पोर्शन का SFD। इसका मतलब ये 10 किलो न्यूटन है। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं कौन सा पोर्शन में, बीसी पोर्शन में। बीसी पोर्शन में फोर्स कितना है? तो 30 किलो न्यूटन। कैसा है? कांस्टेंट है, इसका मतलब बी पर 30 है और सी पर भी 30 है, कांस्टेंट है, सीधा लाइन। तो यहां से भी हैचिंग कर दिया और इसको भी प्लस कर दिए 30 किलो न्यूटन, और यही आपका SFD हो गया। बात समझ में आ गया? तो एक कंक्लूजन क्या निकला कि अगर आपके पास cantilever बीम है या सिंपली सपोर्टेड बीम है और point load लग रहा है तो जो SFD ड्रॉ होगा वो रेक्टेंगल फिगर बनाएगा। ऑब्जेक्टिव का काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अगर point load है और आपके पास जो बीम है वो कैंटिलीवर है या सिंपली सपोर्टेड बीम है या कोई भी बीम हो, तो उसमें जो SFD बनेगा वो रेक्टेंगल होगा, ठीक है, और जो BMD बनेगा वो ट्रायंगल बनेगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं BMD पर। तो फिर से एक लाइन खींच दिए। अब देखिए मोमेंट का ये जनरल इक्वेशन है, ए पर कितना आया 0, ठीक है, नाम दे दीजिए ए बी सी। ए पर कितना आया 0, बी पर कितना आया माइनस फोर्टी, माइनस है मतलब नीचे जाएगा, तो यहाँ पर मान लेते हैं अपने मन से फ्री हैंड, इसके जितना कॉपी में जगह उस हिसाब से मान लेना है। तो यहाँ से हम लीनियरली खींच दिए 40 किलो न्यूटन मीटर। चलिए नेक्स्ट बीसी पोर्शन में देखिए बी पर कितना है 40 है, ऑलरेडी है, और सी पर कितना है 70 है, तो 70 नीचे मान लिए 70 किलो न्यूटन मीटर, फिर लीनियर है मिला दिए और इसको भी हैचिंग कर दिए हम लोग, and this is the BMD, और यही आपका क्या हो गया बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, और फाइनल यही आंसर हो गया। और ये जब भी क्वेश्चन आएगा हमेशा याद रखना है कि लॉन्ग आंसर टाइप में ही क्वेश्चन आएगा। तो I hope आपको आज cantilever बीम का point load से अगर SFD BMD draw करने के लिए दिया जाएगा तो आप आसानी से ड्रॉ कर लेंगे। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे कि अगर cantilever बीम है और यूडीएल लग रहा है तो किस तरह से हम लोग उसका SFD BMD draw करेंगे, और इस टाइप का जो न्यूमेरिकल्स है वो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे। तो एक होमवर्क भी आपको दे देता हूँ फटाफट जल्दी से कि draw the SFD and BMD for a cantilever beam subjected to point load as shown in figure. तो फिगर हम दे देते हैं, मेरे पास जगह नहीं है, हम यहाँ पर ही दे देते हैं, आप बनाएंगे इसको, ठीक है। एक cantilever बीम दे देता हूँ, यहाँ पर आपको 20 न्यूटन का एक लोड दे देते हैं, यहाँ पर आपको एक 30 न्यूटन का लोड दे देते हैं, और यहाँ पर आपको 10 न्यूटन का एक लोड देते हैं। ये डिस्टेंस 3 मीटर, 2 मीटर और 1 मीटर है, ठीक है। और इसका आपको SFD BMD draw करना है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देता हूँ। नेक्स्ट लेक्चर में नए न्यूमेरिकल के साथ मिलेंगे, तब तक आप लोग मन लगा के पढ़ते रहिए, ठीक है। Thank you.